आज की वीडियो में हम छोई मुई के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे इस पौधे की पतियों को छोने से ही ये चुकुर जाता है इसी कारण इसे छोई मुई, लाजवन्ती और सरमिली के नाम से जाना जाता है इसके कहीं प्रजादिया होती है जिसमें पीले रंके, लाल रंके और गुलावी रंके भी पुष्प होते है वर्सारुत्यों की सुरुआद के मौसम में ये पौधा लगबग पूरे भारत वर्स में अपने आप उत्पन होता है ये पौधा समवेदन सिल्ख होता है इसके पत्यों को छोने मातरे से ही ये मूर्जा जाता है इसी कारण इसे ज़्यादतर बासाओं में छुई मुई और लाजवन्ति के नाम से ही जाना जाता है इसका वग्यानिक नाम है मायमो साब पोड़ी का सास्त्रों में जिन 64 दीविय अवसद्यों का वरणन मिलता है उसमें से छुई मुई भी सामिल है इसका उपयोग ज्यादा तर स्तन के अंसर मदू में कमजोरी मिटाने के लिए किया जाता है इसके अलावा ये पौधा खांसी म भी बहुत ही लापकारी होता है खांसी की समझशा होने पर इसकी जड को गले में धारन करने मात्रे से ही खांसी दूर होती है यहीन्य दोस्तों यह पौधा घरबा सेयं में उत्पन होने वाले ट्यूमर को भी कत्म करता है जोड़ों में होने वाली सुजन को भी मिटाता है और ब्रेस्ट केंसर में बहुत फाइदेमंद होता है। सरीर में अगर किसी वज़र से चोट या खाँ हो जाता है तो छुई मुई की पत्यों को पिसकर पेश्ट बनाए और उस थान पर लगाए जल्दी से आराम हो जाता है। दस्तो इस पोधे का सिवन करने से पेशाब खुल कर आता है। अगर किसी को पत्री की समस्या है तो लाजवन्ती की जड़ो को लाए, साव में सुखाए और इसका काड़ा बना कर दिन में तीन बार सिवन कराए। एक सप्तहा लगादार ऐसा करने से पत्री गल कर पेशाब के रास्ते बाहर निकल जाएगी। अगर किसी को पेशाब समस्या है पेशाब रुक रुक कर आता हो या जलन हो रही हो तो लाजवन्ती की पत्तो को पिशकर एक पेश्ट बनाए और पेट के निची के भाग के तरप इसका लेप लगा दे। इस विदी से पेशाब खुल कर आ को साव में सुखाए और इसका काड़ा बनाकर अगर आप सेवन करते हैं तो कमजोर हडिया भी मजबूत बन जाएगी। अगर दानत कमजोर हो तो इसकी जड़ों का काड़ा बनाकर कुल्ला करें। कुछी दिनों में दानत मजबूत बनेंगे। लाजवन्ती का पोधा नप जोका चूर्ण का सेवन करते रहें। कुछ दिनों तक लगादार ऐसा करने से सुक्राणाओं की कमी दूर हो जाएगी और सरीर ताकतवर और पुष्ट बन जाएगा। मदू में याने डायबेटीस। लाजवन्ती के पंचक के सुखी चूर्ण के पावडर को 5 ग्राम की मा कर निकाले 10-15 मिली के मातरा में और पिए इससी भी डायबेटीस कंट्रोल में रहता है।